नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। आपके साथ मैं पूनम। 500 साल बाद अयोध्या में भगवान राम का भव्य मंदिर बन रहा है। अगर श्री राम जन्मभूमि वापस ली जा सकती है तो कोई कारण नहीं कि हम सिंध को वापस नहीं ले सकते। सीएम योगी आदित्यनाथ ने रविवार को लखनऊ में सिंधी काउंसिल ऑफ इंडिया की ओर से आयोजित राष्ट्रीय सिंधी अधिवेशन में ये बात कही। सीएम ने कहा, देश है तो धर्म है, धर्म है तो समाज है, समाज है तो हम सभी का अस्तित्व है। हमारी प्राथमिकता इसी अनुरूप होनी चाहिए। देश का सौभाग्य है कि आज नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में आतंकवाद भारत के अंदर अपनी अंतिम सांसें गिन रहा है। सीएम योगी ने कहा, उन्नीस सौ सैंतालीस में बंटवारे जैसी त्रासदी फिर कभी ना आने पाए। इसके लिए हमें राष्ट्र प्रथम का संकल्प लेना चाहिए। राष्ट्र की एकता और अखंडता के प्रति खिलवाड़ करने वालों को मुंहतोड़ जवाब देना चाहिए, जिसके लिए हम तैयार रहें। योगी ने कहा, सिर्फ एक व्यक्ति की जिद की वजह से देश को विभाजन की त्रासदी से गुजरना पड़ा। देश के बंटवारे की वजह से लाखों लोगों का कत्ले आम हुआ। भारत का एक बड़ा भूभाग पाकिस्तान के रूप में चला गया। उन्होंने कहा कि सिंधी समाज ने उस दर्द को सबसे ज़्यादा सहा है। उन्हें अपनी मातृभूमि छोड़नी पड़ी। सिंधी समाज को अपने इतिहास के बारे में अपनी वर्तमान पीढ़ी को बताने की आवश्यकता है। सिंधी अधिवेशन में योगी ने कहा, आज भी आतंकवाद के रूप में हमें विभाजन की त्रासदी के दंश को झेलना पड़ता है। कोई भी सभ्य समाज आतंकवाद, उग्रवाद या किसी भी प्रकार की अराजकता को कभी मान्यता नहीं दे सकता। अगर मानवता के कल्याण के मार्ग पर हमें आगे बढ़ना है तो समाज की दुष्प्रवृत्तियों को खत्म करना होगा। हमारे धर्म ग्रंथ भी हमें यही प्रेरणा देते हैं। झूलेलाल जी हो या भगवान श्री कृष्ण, सबने मानव कल्याण के लिए सज्जन के संरक्षण और दुर्जन को समाप्त करने की बात कही है। सीएम ने कहा कि सिंधी समाज भारत के सनातन धर्म का अभिन्न हिस्सा है। सिंधी समाज ने सम विषम परिस्थितियों में अपने पुरुषार्थ से खुद को आगे बढ़ाया है। शून्य से शिखर तक यात्रा कैसे होती है, भारत के अंदर सिंधी समाज इसका बड़ा उदाहरण है। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।